हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. इस चैनल में हम लोग UPSC का टॉप टॉपिक्स को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देके क्रिएट किया है। तो इस वीडियो में हम इकोनॉमिक्स का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। अगर आपको जो UPSC रिलेटेड टॉपिक्स मिलते रहने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ओके, चलो हम इस इस वीडियो में हमने डिस्कस PSL के बारे में करना करने जा रहे हैं। P S L means priority sector lending. तो इसका नाम से हमें एक आइडिया मिलता है, Priority sector lending. जो लेंडिंग में कुछ एरियाज़ को प्रायोरिटी में रखना चाहिए, ये Reserve Bank of India decide करते हैं, आरबीआई डायरेक्शन देते हैं बैंक्स को कैसे Priority sector lending करना है। एक्चुअली इसमें रूल है all Indian banks must follow. तो ऑल इंडियन जो जितना भी बैंक्स है उसका रेगुलेटर इंडिया में कौन है? R B I, Reserve Bank of India. वो याद में रखना ज़रूरी है। और इसमें क्या है, इंडियन बैंक्स को कुछ अलग अलग टारगेट दिया है एक्चुअली। तो इंडियन बैंक्स में क्या है, forty percentage need to lend on P S L every year. तो इसमें ये बोला जा रहा है, तो जो लेंडिंग जो करते हैं इंडियन बैंक्स उसमें फोर्टी परसेंटेज उन लोगों को जो Priority sector lending में जो आता है कैटेगरी आती है उसमें जाना चाहिए। वो जो फोर्टी परसेंटेज में सब कैटेगरी सब टारगेट रखा है, मतलब अलग अलग चीज़ों के लिए, तो उसमें अठारह परसेंटेज आपको एग्रीकल्चर में लेंडिंग करना चाहिए जो फोर्टी परसेंटेज में, और ten percentage total lending to the weaker sections. उसमें जो से उसमें से जो टेन परसेंटेज है वो वीकर सेक्शन को भी, मतलब जो इकोनॉमिकली जो वीकर सेक्शन रहता है इकोनॉमिकली और अलग अलग जो गाइडलाइंस उसने दिया है उसके हिसाब से आपको टेन परसेंटेज जो सब टार सब टारगेट रखा हुआ है। तो इंडियन बैंक्स का ये है। और दूसरा है फॉरेन बैंक्स। तो इंडिया में सिर्फ इंडियन बैंक्स नहीं ऑपरेट कर रहे हैं, बाहर का भी बैंक्स इधर है ऑलरेडी। तो बहुत सारा बैंक इधर अवेलेबल, आपने लोग सुना होगा सिटी बैंक, स्टैंडर्ड चार्टर्ड है, सब बाहर का बैंक है, उसे डच बैंक भी है। सो डिफरेंट कंट्रीज़ का बैंक इधर ऑपरेट करते हैं, उन लोगों को भी टारगेट दिया है। जो फॉरेन बैंक्स उसका जो ब्रांचेस है लेस देन ट्वेंटी ब्रांचेस है जिसका, उसको उसका जो टारगेट क्या है हम देखना चाहिए। उसको टारगेट दिया है thirty two percentage priority sector lending में उसको लेंडिंग देना चाहिए। इंडियन बैंक्स का कितना फोर्टी परसेंटेज था, ये अभी इसका थर्टी टू परसेंटेज है फॉरेन बैंक्स का। ये जो परसेंटेज वाली है thirty two percent forty percentage, वो तो जैसे जैसे पॉलिसी चेंज हो सकते हैं ये ज़्यादा भी हो सकते हैं कम भी हो सकते हैं, ठीक है। एज ऑफ now this अभी एक बेस पॉइंट हम ले सकते हैं, ठीक है। और इसका जो सब इसका भी सब टारगेट है जो फॉरेन बैंक्स का, उसमें है बारह परसेंटेज एक्सपोर्ट्स के लिए उन लोग को लेंडिंग करना चाहिए। और स्मॉल एस एम ई मतलब स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस के लिए टेन परसेंटेज लेंडिंग देना चाहिए। तो तो Priority sector lending इसमें टू थाउजेंड सेवन में कुछ फाइव माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ को भी इसमें ऐड किया है, like Buddhist, Christians, Muslims, Parsis and Sikhs. तो आपको पता है जो कम्युनिटीज़ है इंडिया में माइनॉरिटी में, तो इसमें कुछ माइनॉरिटीज़ का भी कैटेगरीज में इसमें ऐड किया है क्योंकि उन लोगों को भी ज़्यादा प्रेफरेंस दिए Priority sector lending में। तो इसका आपको अभी समझ में आ गया हो गया। तो इसमें कुछ प्रायोरिटी देना है, किसको कितना परसेंटेज देना है। तो उसमें टोटल टारगेट से फोर्टी परसेंटेज उसको इंडियन बैंक्स को देना है, थर्टी टू परसेंटेज जो फॉरेन बैंक्स है लेस देन ट्वेंटी ब्रांचेस का आ, जो भी है उन लोगों को वो देना है एक्चुअली, ठीक है। और जो ये परसेंटेज वाली चेंज हो सकते हैं, जैसे पॉलिसी चेंज होते रहते हैं। तो ये था Priority sector lending के बारे में एक आइडिया। ये आपको माइंड में रखना चाहिए क्योंकि आप बहुत सारा ये न्यूज़पेपर जब पढ़ते हैं हिंदू और जो इंडियन एक्सप्रेस, उसमें आते रहते हैं ये Priority sector lending में इतना हो रहा है, इतना चेंजेस आ रहे हैं, तो फॉरेन बैंक्स को क्या हो रहा है, तो ये सब चीज़ एक्चुअली आते जा रहा है, तो आपको एक क्लियर आइडिया मिल जाएगा। और जैसे जब प्रीलिम्स के भी आपको यूज़ आ जाएगा, जो फोर परसेंटेज वैल्यू है, कभी कभी प्रीलिम्स ऑप्शन में आ सकते हैं कितना परसेंटेज आ सकते हैं। और स्टेट एग्जाम के लिए भी ये आइडिया होना बहुत ही ज़रूरी है। आप स्टेट का दे रहे हो, रेलवे का दे रहे हो, जो भी बैंकिंग अवेयरनेस का दे रहे हो, ये हाँ जैसे आप कोई भी बैंक पीओ एग्जाम दे रहे हैं उसमें भी ये बैंकिंग अवेयरनेस में क्वेश्चन बिल्कुल पूछ सकते हैं Priority sector lending के बारे में। तो यही था Priority sector lending के बारे में जो डिटेल्स। और भी बहुत सारा वीडियोस इकोनॉमिक्स का आपको इस चैनल में अवेलेबल है। अगर आपको कोई भी डाउट इसमें है Priority sector lending के बारे में, आप कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए, तो मैं जल्दी से जल्दी आपको रिप्लाई करता हूँ। और अच्छे अच्छे वीडियो मिलते रहने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और डिस्क्रिप्शन बॉक्स भी देख लीजिए। And thank you so much for watching this.